नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपना YouTube channel Shiksha Hub में। तो फ्रेंड्स देखना ज़रा कि ये बहुत ही बड़ा खुशी का खबर है आप लोगों के लिए। आप लोगों ने अगर थंबनेल पढ़ लिए हैं, टाइटल पढ़ लिए हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो एक बार मेरे साथ और देख लीजिए। देखिए यहाँ पे मेंशन किया गया है CHS entrance exam 2022, यानी कि सत्र 2022 के लिए जो भी मेरे प्यारे भाई और बहन, मेरे स्टूडेंट जो विद्यार्थी हैं, वह इस बार CHS entrance exams देने वाले हैं। देख लीजिए उनके लिए एक फॉर्म डेट क्या है और एग्ज़ाम डेट क्या है, इन दोनों टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। और हम लिखे हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म कमिंग सोन, यानी कि बाबू मेरे एक बात ध्यान रखना, भाई मेरे एक बात ध्यान रखना, आपका एप्लीकेशन फॉर्म अब जल्द ही आने वाला है। तो आखिर वह डेट क्या है आपके एप्लीकेशन फॉर्म आपके एप्लीकेशन फॉर्म का आखिर डेट क्या है कि जिस डेट पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म को पब्लिश किया जाएगा आपकी वेबसाइट पे। तो इसको जानने के लिए, इस जानकारी को प्राप्त करने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें। वह क्लास 11th के बच्चे हों, वह क्लास 6 या एक मिनट बच्चे, वह क्लास देखिएगा ज़रा, वह क्लास 6th या 9th या 11th, तीनों क्लास के बच्चे ये इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देख सकते हैं और मेरे बातों को ध्यानपूर्वक समझ सकते हैं। और इसमें हम ये भी बताएंगे कि आप तैयारी कैसे करेंगे कि आप इस पर CHS entrance exams को क्रैक कर ले जाओगे। तो भाई मेरी एक बात ज़रा गौर से सुनना बच्चों, एक बात ज़रा गौर से सुनना। यहाँ आपको मालूम है कि यूनिवर्सिटी, ठीक है, ज़रा एक मिनट रुकना आप लोग। क्या आपको मालूम है कि यूनिवर्सिटी का जो एग्ज़ाम होने वाला है CU set के माध्यम से, इसका जो फॉर्म डेट है बच्चों मेरे एक बार ज़रा ध्यान रखना, इसका जो फॉर्म डेट है, इसका पब्लिश कर दिया गया है। वो कब किया गया है तो 2 अप्रैल से किया गया है। जब 2 अप्रैल से इसका फॉर्म डेट किया अपडेट किया गया यानी कि पब्लिश किया गया है, तो यह NTA के द्वारा, ठीक है बच्चे, NTA के द्वारा पब्लिश किया गया है और इसका फॉर्म NTA लेगा और NTA की वेबसाइट पे लिया जाएगा। तो बच्चों मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो, क्योंकि मैं आपको बता दूं, यहाँ ज़रा गौर से देख लेना आप कि अब BHU जो है हमारा, इसके ऊपर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड फॉर्म को लेकर कोई लोड नहीं है, ना एग्ज़ाम्स को लेकर। तो बच्चे आपका एग्ज़ाम जल्द ही होने वाला है और आपकी एग्ज़ाम और फॉर्म डेट में कोई भी कम लेट नहीं होने वाला है। इसलिए हम आपको आज की इस वीडियो में पूरे अच्छे तरीके से बताने वाला हूं कि आखिर आपका फॉर्म डेट कब पब्लिश किया जाएगा। तो बच्चे मेरे एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पे 11th के बच्चों के लिए तैयारी करा रहा था और अभी करा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन बच्चे इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं उसको पढ़ने में, ज़्यादा इस पर इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, चैप्टर वाइज सब्जेक्ट वाइज। तो मैं अब से कि क्या लेकर आने वाला हूँ, मिसलेनियस लेकर आने वाला हूँ, यानी कि मिक्स क्वेश्चंस लेकर आऊँगा, मिक्स प्रैक्टिस सेट लेकर आऊँगा। ओके बच्चे, ठीक है। तो आप इसके लिए मेरे इस Siksha Hub चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बगल के घंटी को प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी इम्पोर्टेंट प्रश्न लेकर आऊँ आप बच्चों के लिए, आप लोगों के लिए, तो आप उस इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को अटेंड कर सको, लगा सको, और जो आपको याद ना हो उसको अपने कॉपी में नोट डाउन कर लो, क्योंकि आपका एक लक्ष्य है कि CHS entrance exams को क्रैक करना। तो चलिए हम ज़रा बात करते हैं अपने मुद्दे पे। हम लोग देखेंगे, क्या देखेंगे बच्चे, CHS schools यानी कि BHU के द्वारा ही CHS entrance exams को कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है, CHS entrance exams को, ठीक है। यह इसी का भाग माना जाता है हमारे बच्चे, एक बात ध्यान से सुनना, ठीक है, इसी का भाग माना जाता है। तो आपको एक बात तो तय है ना कि इस बार जो है यूनिवर्सिटी एंट्रेंस जो होने वाला है अलग अलग नहीं होने वाला है। तो BHU के ऊपर कोई ज़्यादा लोड नहीं है कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स को लेकर और फॉर्म को लेकर, इसलिए यह कुछ जल्दी ही करने का कोशिश कर रहा है। जल्द नहीं मानेंगे, लेकिन आपका जो टाइम है उसी पे यह कोशिश करेगा। तो देखिए बाबू, मेरे एडमिशन का प्रोसेस क्या होता है। एडमिशन का इसमें प्रोसेस होता है, क्योंकि आपको हम बता दें इस एग्ज़ाम में आपको सेंट्रल लेवल पे बच्चों से फाइट करना होता है और उसमें अच्छे मार्क्स लाकर, यानी कि एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है और उसमें अच्छे मार्क्स प्राप्त कर लेंगे तो ही आपका सिलेक्शन होगा और तो ही आप इसमें अपना एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं। ना तो कोई मतलब यानी कि बोले ना मेरे भाई, इसमें कोई उपाय नहीं है कि आप अलग से एडमिशन ले सकते हो, क्योंकि यह बहुत ही बेहतरीन हमारा जो स्कूल है यह सेंट्रल स्कूल है। तो देखिए प्रोसेस होता है कि पहले एप्लीकेशन फॉर्म आता है बच्चे मेरे, उसके बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम्स को क्रैक करके अच्छे अंक प्राप्त करके तब एडमिशन आप ले सकते हो। तो हम बात करेंगे कि हमारा जो एंट्रेंस जो हमारा <clears throat> क्या बात करेंगे हम लोग करेंगे कि हमारा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब तक आने वाला है, इस मुद्दा पे बात करने वाले हैं हम। क्या मुद्दा है हमारा कि एप्लीकेशन फॉर्म है जो हमारा कब आने वाला है। तो एक बात कान खोलकर अगर आप सुन लो, 1 अप्रैल, ठीक है बच्चे मेरे, 1 अप्रैल 2022 में हमारा फॉर्म को पब्लिश कर दिया जाएगा, ठीक है। BHU के ऑफिशियल साइट पे www.bhuonline.in पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म 1 अप्रैल को पब्लिश किया जाएगा। भाई मेरे, यह बात ध्यान से सुन लो, कान खोल कर सुन लो और याद रखना, ठीक है बच्चे।
एक बात और मैं बता दूं, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को अभी ही लाइक कर देना, ओके, और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। बात आती है कि एंट्रेंस एग्जाम्स डेट, तो बच्चे मेरी एक बात एंट्रेंस एग्जाम डेट को लेकर मैं बता दूं, अभी तक कोई भी नोटिस, ठीक है, अभी तक कोई भी नोटिस पब्लिश नहीं किया गया है। जैसे ही कुछ ऐसा अपडेट आता है तो मैं आपके पास लेकर ज़रूर उपस्थित हूँगा। मैं आपका बड़ा भाई सूरज कुमार आपको गाइड करूँगा और आपको एंट्रेंस एग्जाम्स में अच्छे अंक दिलाकर रहूँगा। अगर आप मेरे बातों को फॉलो करेंगे तो ही, नहीं तो इसका कोई उपाय नहीं है बच्चे, ठीक है। तो एक बात तो तय है बाबू, अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो CHS entrance exams के लिए तो बच्चे मेरे इस Siksha Hub चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मुझे लगता है कि आप चैप्टर वाइज पढ़ा रहे हैं तो बच्चे इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, तो मैं मिक्स लेकर आ रहा हूँ, सिर्फ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आऊँगा, ना कि चैप्टर वाइज सभी प्रश्नों को लेकर आऊँगा। ओके बच्चे, तो बच्चों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, और ऐसे ही मुस्कुराते रहो, हंसते रहो, खेलते रहो और अपने पढ़ाई को अच्छा से एक मोड़ दो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो। तो बच्चे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपको यह जानकारी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो thank you बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, बाय बाय।